Chidiya aur kauwa ne ugai sabziyan. एक दिन चिड़िया और कौवे के घर में सब्जी ख़त्म हो गई थी, तो वो हाथी की सब्जी की दुकान पर गए सब्जी खरीदने। सभी जंगल वासियों की सब्जियां हाथी ही सप्लाई करता था। उसकी काफ़ी बड़ी खेती थी सब्जियों की।
हेलो हाथी भाई, कैसे हो? कुछ सब्जी खरीदनी थी।
आओ आओ चिड़िया और कौवा, आज काफ़ी दिन के बाद आए हो। सब्जी खरीद लो, आज ताज़ी ताज़ी तोड़कर दुकान लगाई है। उन्होंने लिए टमाटर, प्याज, आलू, शिमला मिर्च और हाथी को पैसे देकर और अपनी सब्जी लेकर वो घर वापस आ गए। क्या सोच रहे हो कौवे? सारे रास्ते तुम कहीं ख्यालों में खोए हुए थे।
मैं ये सोच रहा था कि क्यों ना हम अपनी सब्जी खुद ही उगाएं। हमारे पास अच्छी खासी जगह है घर के बाहर।
खुद उगाए? हाँ, आइडिया तो अच्छा है, लेकिन सब्जी कैसे उगाते हैं इसके बारे में थोड़ा पढ़ना पड़ेगा।
वो सब तो मिल ही जाएगा इंटरनेट पे। तुम सबसे ज़्यादा कौन सी सब्जी यूज़ करते हैं ये सोचो।
हम सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं टमाटर, मेथी, शिमला मिर्च और मेरा फेवरेट आलू। यमी यमी आलू के पकौड़े।
तो फिर इन्हीं सब्जियों को उगाते हैं।
उन्होंने इंटरनेट पर सभी सब्जियों को उगाने का तरीका देखा और सब्जी बोने के सारे तरीके का प्रिंट आउट भी ले लिया और सब सब्जियों के बीज भी ऑर्डर कर दिए। दो दिन के बाद घर की बेल बजी।
अरे देखो देखो, सीड्स का पार्सल आया होगा।
Kauwa aur chidiya दोनों एक्साइटमेंट से दरवाजे की तरफ भागे। दरवाजे पर एक डिलीवरी बॉय खड़ा था पार्सल लेके। ये लीजिए आपका पार्सल मिस्टर Kauwa।
Thank you.
दोनों को पार्सल खोलने की बहुत जल्दी थी। चिड़िया तो पहले से ही कैंची लेकर खड़ी थी। जल्दी जल्दी उन्होंने पार्सल खोला और अंदर थे अलग अलग रंगों के पांच तरह के बीज।
वाह,
वाह!
चलो अब जल्दी से इन्हें मिट्टी में बो देते हैं।
बीज ज़रा ज़्यादा थे तो उन्होंने सोचा कि आधे ही उगाते हैं पहले और बाकी बीज अलग अलग बॉटल्स में भरकर रख देते हैं। बीज बोने के लिए दोनों घर से बाहर आ गए। Kauwa पानी डालने के लिए पानी भी ले आया। चिड़िया प्रिंट आउट पर लिखे हुए बीज बोने का तरीका पढ़ती गई और Kauwa जो है काम करता गया।
पहला स्टेप, थोड़ी मिट्टी खोदो और हटाओ।
और ये सुनकर Kauwa मिट्टी निकालने में लग गया।
अरे तुम भी कुछ हेल्प करोगी या प्रिंट आउट को ही देखती रहोगी?
मिट्टी में मेरे हाथ गंदे हो जाएंगे और फिर ये पेपर भी गंदा हो जाएगा। देख लो, बोलो क्या करूं?
ठीक है ठीक है।
और Kauwa मुंह बनाकर फिर से काम में लग गया।
दूसरा स्टेप, थोड़ी थोड़ी दूर पर बीज लगा दो।
अब मिट्टी का काम खत्म हो गया था तो चिड़िया भी लग गई बीज बोने। एक एक करके उन्होंने सारे बीज बो दिए।
तीसरा स्टेप, बोए हुए बीजों को मिट्टी से ढक दो। लास्ट स्टेप, अच्छे से पानी लगाओ।
बीज बोकर चिड़िया और Kauwa बहुत खुश हुए और अपने घर के अंदर चले गए। काफी थक भी गए थे, गर्मी में मेहनत जो की थी दोनों ने। चिड़िया और Kauwa रोज सुबह आकर चेक करते थे कि प्लांट्स निकले कि नहीं और टर्न बाय टर्न पानी भी देते थे। कुछ दिन के बाद
Kauwa, देखो देखो, छोटे छोटे पौधे निकल आए। वाह, जल्दी आओ।
Kauwa भागा भागा आया और दोनों बहुत ही खुश हुए। धीरे धीरे पौधे बड़े होने लगे और चिड़िया और Kauwa रोज उनकी देखभाल करते थे। एक दिन Kauwa पौधों को पानी देने गया और ये क्या, कई सारे पौधे टूट गए थे, कुछ लेटे हुए थे और जो बचे थे उनकी तो सिर्फ डंडियां ही बची थी, पत्ते तो थे ही नहीं।
चिड़िया जल्दी आओ, देखो हमारे पौधों को क्या हुआ।
ये किसने किया? वो देखो।
थोड़ी दूर पर कुछ जंगली कबूतर मेथी की टहनियाँ मुँह में दबाए हुए थे और चिड़िया और कौवे को देखते ही दोनों उड़ गए।
मतलब ये जंगली कबूतर का काम है। इस तरह तो हमारी सब्ज़ी कभी नहीं उग पाएँगी।
खरगोश वहाँ से गुजर रहा था और दोनों को परेशान देख वो उनसे बात करने के लिए रुक गया और उनकी सारी कहानी सुनी। तुम दोनों निराश मत हो, पक्षियों को भगाने का एक सिंपल तरीका होता है।
सच में? जल्दी बताओ खरगोश भाई।
सब्ज़ी बचाने का तरीका है scarecrow.
Scarecrow?
Scarecrow?
हाँ, scarecrow यानी कि बिल्कुल आदमी जैसे दिखने वाला एक पुतला। पक्षी उसे देखकर सोचते हैं कि कोई आदमी खड़ा है और वहाँ पर नहीं आते।
वाह, ये तो अच्छा तरीका है। थैंक यू खरगोश, तुम हमेशा हमारी बहुत हेल्प करते हो।
अच्छा हुआ हमने सारे बीज नहीं बोए। कल एक बार हम फिर बीज बोएँगे। आज scarecrow बनाकर रेडी कर लेते हैं।
scarecrow बनाने के लिए उन्होंने ली दो बड़ी डंडियाँ और उन्हें कील से जोड़ दिया। एक डंडी सीधी खड़ी थी और एक लेटी हुई थी, जिससे बनते scarecrow के हाथ। उन्होंने खरगोश से उसकी पुरानी पैंट और शर्ट बोरो करी थी, क्योंकि वो ज़रा लंबा था। और चिड़िया ले आई बहुत सारा भूसा। उन्होंने शर्ट और पैंट में भूसा भरा और डंडियों के ऊपर लगा दिया।
हम्म, कुछ कमी है अभी भी।
हाँ, इसके हाथ, पैर और मुँह भी तो बनाने हैं। मैं अपनी सॉक्स ले आता हूँ, तुम वो पुराने ग्लव्स ले आओ।
और उन्होंने ग्लव्स और सॉक्स में भी भूसा भर के scarecrow के हाथ और पैर बना दिए और डंडियों पर बाँध दिए। अब बचा था मुँह।
हाथी की दुकान से बोरी में आलू मिले थे, उससे मुँह अच्छा बन जाएगा।
मुँह बनाकर उन्होंने ब्लैक पेंट से बोरी पर आँख, नाक और मुँह बना दिए।
और ये रही टोपी।
scarecrow अब पूरा बन गया था। वो उसे बाहर ले गए और सब्जियों के पास ले जाकर उन्होंने उसे मिट्टी में लगा दिया।
इससे तो मुझे भी डर लग रहा है। पक्षियों तो इससे ज़रूर डर जाएँगे।
तुम्हें तो इससे डर लगेगा ही, आखिर इसका नाम स्केयर क्रो जो है।
<laughs>
दोनों ने मेहनत करके एक बार फिर सब्जियां उगाईं और इस बारी उनकी सब्जियां खूब बढ़िया उगी। और अब वो अपने बढ़िया से kitchen garden की फ्रेश सब्जियों से ही अपना खाना पकाते थे। तो आप भी ट्राई करेंगे सब्जी उगाना बच्चों।